एक बार सुर्पदमन नाम के एक राक्षस ने अपने कठोर तपस्या से भगवान शंकर को खुश कर लिया कर दो झाले के एक बार सुर्दमन शंकर का थे एक राह देल को तो एक विकर भी जाए पार सुर्दमन शंकर कर देल हम तुम्हारी तपस्या से खुश हुए हैं सुर्प दमन मांगो क्या वर्दान मांगते हो जय हो बोलेनात धन्य भाग जो आपके दर्शन हुए मुझे वर्दान दीजिए कि मैं अजय हो जाओं कोई भी मुझे परास्त ना कर सके मैं अजय हो गया अब मुझे कोई भी नहीं हरा सकता अब देवतागन बचकर कहां जाएंगे शिपची के इस बर्दान से देव लोग पर मुसीबत आ गई सुर्पदवन ने देवताओं को हरा कर बंदी बनाना शुरू कर दिया इन्रदिव बड़ी मुश्किय से जान बचा कर भागे बडम हरा आएंगे यर झाल मुश्का अचान जाएंगे यर झाल मुश्का रक्षसराज, सब देवताओं को बंदी बना लिया है, सिर्फ इंद्र देव बच निकले है, और दक्षिड भारत की पहाड़ियों में जाकर चिप गए है उसको भी ढूंड कर बंदी बनाओ, मैं कैलाश परवत जा रहा हूँ, अपने किष्ट देव शंकर जी से मिलने कहां भागे जा रहे हो वरुण देव, अगर तुम अपनी भलाई चाहते हो, तो रुख जाओ मैं तुम्हें बंदी नहीं बनाओंगा सच? तुम भी और देवताओं की तरह बंदी नहीं बनना चाहते, तो मेरा एक काम करो काम? कैसा काम? मेरे प्रकोप से डरकर, इंद्र दक्षिन भारत में कहीं छुप गया है दक्षिन भारत बासियों ने उसे चुपा कर मुझसे घद्दारी की है, उन्हें इसकी सजा मिलेगी तुम वहां मेख ले जाना, बंद कर दो, एक पूंत पानी भी वहां ना बरसने पाए सूखे से तड़ पेंगे, तो इंद्र को मेरे हवाले कर देंगे जैसा मैंने कहा है, वैसा करो, वरना तुम भी मैं मजबूर हूँ, इस दुस्ट की आग्या मानी नहीं पड़ेगी वरुन देव के प्रकोप से पूरे दक्षिन भारत में सूखा पड़ गया वहां की बुरी हालत देखकर, रीशी अगस्ते का मन भराया और वो ब्रह्मभाजी को खुश करने के लिए यग्य करने बैठ गये ओम ब्रह्म देवताब्यो नमस्ताः ओम ब्रह्म देवताब्यो नमस्ताः ओम ब्रह्म देवताब्यो नमसाः ओम ब्रह्म देवताब्यो नमसाः ये कौन हमारा आख्वान कर रहा है नमो ब्रह्मन नमो ब्रह्मन नमो ब्रह्मन आपका यज्य सफल हुआ मुनिवत कहिए क्या चाहते हैं प्रणाम ब्रम्भदेव प्रभु आप इस प्रदेश की हालत देख रहे हैं पानी की एक बून नहीं है इंसान पशु पक्षी पेड पौदे सब नस्ठ हो रहे हैं आप तुरंत कैलाश परवत पर भगवान शंकर के पास जाईए उनकी जटा से गंगा बहती हैं वही आपकी इच्छा पूरी कर सकते हैं जैसी आपकी आज्या प्रभू वही आपकी आपए जैसी आपकी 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 हुए हुआ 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 अरे मुशक, तुम्हारी तुम उच्छे बन गई मुझे ठंड लग जाएगी, क्या करते हैं प्रभू अरे यह तो रिशी अगस्तिया है यह बहुत ग्यानी सन्यासी है अग्यादी जी प्रभू अब मुनीवर यह जल लेकर दक्षिन भारत जाएगे क्यों ना हम भी चलें मैंने दक्षिन भारत का प्रदेश नहीं देखा है उनसे पूछो वो हमें साथ ले चलेंगे पूछने पर तो कभी नहीं ले जाएंगे हम चुप चाप इनके पीछे पीछे चलते हैं इतनी दूर तक तो मैं धंक जाओंगा प्रभू आलसी कहींगा चल बड़ा आनन्द आएगा हुआ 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 है कर दो कर दो कर दो कर दो कि जन खर नह दो हो है झाल ते टो झाल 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 हुआ खबके उना पहा हुआ झाल उना कि नहना झाल लुझाल फबके उना लुगा हुआ झाल झाल लो वहां पश्चु पक्षी पाने के बगैर प्यासे मर रहे हैं और मुनिवर आराम करने बैठ गए मैं तो थक गया चलते चलते मुनिवर भी ठके हुए हैं कहीं सो गए तो ना जाने कितना समय व्यार्थ हो जाए हां परंतो हम क्या कर सकते हैं हां मुझे एक युक्ति सूजी है तू यहीं बैठ कर तमाशा देख यहीं में सो जाता है तू कर देख यहीं आराम कर देख कि अरे मुर्क ये क्या किया मेरी सारी मेहनत पर पानी फेर दिया काले मुग के राक्षष मैं तुझे श्राब देता हूँ अरे गनेश जी आप शमा करे मुनीवर समय नश्थ हो रहा था इसलिए मैंने आपका कारिया आसान कर दिया वो देखिए धन्य हो प्रभू मुझसे पैचानने में भूल हुई उसके लिए शमा चाहता हूँ नहीं मुनीवर आपने तो प्रित्वी लोग के भलाई के लिए बहुत बड़ा कारिय किया है युगो युगो तक ये कावेरी नदी इसी तरह बैती रहेगी और इसका जल प्रानियों को जीवन दान देगा वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विग्णं कुरुमे देवा हमारी कहानी शुरू होती है हिमालय के सबसे उची परवत कैलाश परवत से यहां रहते हैं कनेश जी के पिता भगवान शिफशंकर और मा पारवती शिफशी के सबसे बड़े सेवक नन्दी बैल है और उनकी बड़ी सी गणों की सेना है यही से शुरू होती है हमारे प्यारे बाल गणेश जी की कहानी एक बार मा पारवती ने नन्दी से कहा नन्दी मैं नहाने अपने महल में जा रही हूँ जब तक मैं आज्या न दूँ किसी को भी महल के अंदर मत आने देना जो आज्या माते कर 와 दो में आने पकार माते जो कर नेकह कार माते प्येके ह्याद स्क्सा एक बाला कर दोग्या देना घर कार उन्दी। ड़किवर के जाने पाला के लार प्यादफेled आने अन्दी साने का जार्व़ाऊ फूगीउ कर दो कर दो कर दो कर दो जय हो भोले नात रास्ते से हटो अंदर जाने दो चमा करें प्रभू माह पार्वती ने कहा है कि किसी को भी अंदर ना आने दें अरे मूर्ख यह आदेश औरों के लिए है मैं तो उनका पती परमेश्वर हूं परेहट कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो प्रिये आप भीतर कैसे आ गए नंदी ने आपको रोका नहीं प्रिये वो मेरा दास है उस बेचारे की क्या मजाल जो मुझे रोके पर मैंने उसे पहरे पर बिठाया था उसे इस तरह मेरी आग्या का अपमान नहीं करना चाहिए था पर मैं तुम्हारा पती हूँ मुझे रोकने का क्या फायदा आपका कहना सही है प्रभू पर नंदी का इस तरह मेरी बात ना मानना धर्म संगत नहीं है क्रोध मत करो प्रिये उसे ख्षमा कर दो वो थोड़ा कम बुद्धी का है नहीं ये नंदी ने ठीक नहीं किया लेकिन वो भी क्या करता स्वामी भक्त है उसे अपने स्वामी को रोकने की हिम्मत नहीं होई होगी मुझे एक ऐसा गंड चाहिए जो बुद्धी मान हो सास ही हो और मेरी आग्या का पालन करे मैं खुद एक ऐसा गंड बनाऊंगी मैं खुद एक ऐसा गंड बनाऊंगी मैं खुद एक ऐसा गंड बनाऊंगी मैं खुद एक ऐसास वासित रुद एक पालन आग्या का बंदे थे defect अए नए भूम नवाब शी बाइ झुमं नब शब गी, आम वाख शिधाराइ झाप शा शुम्न अमा शीवार्य झाम वाख सकत्री चाराओ प्रमा शीवाराउ झाम चार्यो ग्रिट्व गो को और झाम वाख से गजिवाराइ अम्नाब शीवाइ अम्नाब शीवाइ अम्नाब शीवाइ अम्नाब शीवाइ अम्नाब शीवाइ कि अम्नाब शीवाइ अम्नाब शीवाइ अम्नाब शीवाइ कर दो कर दो कर दो कर दो कर माघए संश हुआं घुआ कर दो कि एम कर दो कि एम दों कर दो को पर देखो हमें और सतर्क रहना होगा और कहीं भी वो तका है आप लोग सब ध्रान दें तो अब भी सब्सक्रान देखो यहां ? गनेश, पुत्र गनेश, जी मा, पुत्र गनेश, जी मा, देखो पुत्र, मैं स्नान ग्रव में स्नान करने जा रही हूँ, तुम द्वार पर बैठो, और जब तक मैं ना कहूँ, किसी को भी अंदर मत आने देना जो आगिया माते, मैं किसी को भी अंदर आने नहीं दूँगा, आप निश्चिंत होकर स्नान करें कहीं खेलने में भूल तो नहीं जाओगे नहीं मा, आप चिंता ना करें शमा करें प्रभू, आप अंदर नहीं जा सकते नन्हे बालक, तुम कौन हो, और मेरा रास्ता क्यों रोक रहे हो मैं गौरी पुत्र गनेश हूँ और माता के आदेश का पालन कर रहा हूँ उनका आदेश है कि जब तक वो आग्या ना दे, किसी खोबी भीटर आने ना दिया जाए गौरी पुत्र, तब तो यह आदेश मेरे लिए नहीं है क्योंकि मैं गौरी पती शिबशंकर हूँ द्वार से हट जाओ बालक कदापी नहीं, जब तक मा आग्या नहीं देती, मैं किसी को भी भीतर जाने नहीं दूँगा जिद मत करो नादान बालक, सामने से हट जाओ यह आसंबव है देखो तुम मेरे क्रोध को नहीं जानते, रास्ता छोड़ो, वरना परिणाम अच्छा नहीं होगा परिणाम चाहे जो भी हो, सूरिय पश्यम से निकल सकता है, चंदरमा अपना मार्ग बदल सकता है, पर मैं अपने धर्म के मार्ग से नहीं हट सकता हूँ मूर्ख बालक शांत, शांत प्रभू, जोटा सा बच्चा है, इसे मैं समझा बुझा कर हटाता हूँ समझाने से ना माने तो जबरदस्ती हटा दो बालक गणेश, तुम मेरे स्वामी का गुस्सा नहीं जानते बाते मत बनाओ, हिम्मत है, तुम मुझे हटा कर दिखाओ मुझे मत ललकारो बालक दरपोक हो तुम दरपोक ऐसी बात है, तो मेरी शक्ती का सामना करो कर दो अरलक पर दो जालकश जालकश भाल अर्प मत बाल जालकश वालकश जालकश वालकश जालकश हखग। प्रस्ट अटजज़ प्रस्ट का फ्रक्राइब प्रस्ट अवग। हुँँँँ सर्फ मार डाला रे मार डाला सेना पति गण अपने रक्षकों के साथ जाओ और उस हठी बालक को हरा दो जो आज्या प्रभू चलो और आ हाँ पहुआ है? वाँ पूँआ खूँआ खूँआ । पूँआ गुँआजए खूँआ वाँ जाँ अनर्थ घोर अनर्थ भगवान शंकर गुस्से में आकर ये क्या अनर्थ कर रहे हैं बालक गनेश को प्यार से समझाने के बजाए उसे परास्त करने के लिए गड़ों की सेना भेजी है मुझे बीच बचाओ करना पड़ेगा रुको ये क्या मुर्खता है एक अकेले बालक से इतने सैनिक लड़ रहे हो पीछे हटो पुत्र गनेश आपको भी इस तरह हट नहीं करने चाहिए हट मैं नहीं पिता जी कर रहे हैं तुम्हें पिता की आग्या का पालन करना चाहिए मार्ग से हट जाओ पिता की आग्या का पालन करूँगा तो मा की आग्या का क्या होगा और मा का आदेश मैं कभी नहीं टैल सकता जिद मत करो बड़ों की बात मानते हैं द्वार से हट जाओ मेरे लिए सबसे बड़ास्तान मा का है, मैं नहीं हटूंगा इसे युक्ति से हटाना पड़ेगा अन्यथा, यदि भगवान शंकर को क्रोध हा गया, तो अनर्थ हो जाएगा देखो बालक, मेरी बात मानोगे, तो तुम्हें पुरसकार दूँगा पुरसकार का लालच देकर आप मुझे बहलाना चाते हैं, ये आपको शुबा नहीं देता ब्रमदेव मुझे दिक्षा मत दो बालक, हट जाओ, नहीं तो अब डराने लगे, परंतु मैं डरने वाला नहीं हूँ इसे वश्मे करने के लिए बल प्रयोक करना पड़ेगा, तुम्हें दंड देना ही पड़ेगा इस बालक पर ब्रम्हास्त्र चलाना ठीक नहीं होगा रिलिए में दोटाँ चलान अज़ेगा बालक दैका परेगा चौँ एफ, बालक रड़ेगा भुँ इसे प्र दोब्देब करने लुटाँ प्रीव झाँ झाफ... कहा पाले कि Mizhan ताले बेडरी सब्यस से कव मअझारा वे टो सब्सक्ड़ा तो टे लुड़ी एंगे एंगे लुड़ए नह तर घब एंगे एंग में एंगे लुड़ाँ का सबने कर फथर पहा सकते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो गोर अनर्थ होने वाला है क्या हो अप रभू आप विचलित क्यों हो गए सब कुशल तो है ना देवी भगवान शंकर का क्रोज चरम सीमा पर है और वो तांडव कर रहे हैं शिव शंकर तांडव कर रहे हैं तब तो अवश्य ही कोई घोर विपत्ति आने वाली है हां हमें जल्द ही उनको शांत करने के लिए कैलाश पर जाना होगा प्रभू मैं भी आपके साथ चलती हूं इसी बहाने बहन पार्वती से भी मिल लूंगी कर दोस्ति आने पार्वश्य आने पार्वक्वश्य विडिया आने भी मिल वाली है स्वामे ये मेरे पुत्र कवत कर दिया पुत्र गनेश ये अपने क्या किया अप्राणात्थ क्रोध में अपने ही पुत्र का वत कर दिया और आप सब देवगर्ण चुप चाप खड़े ये तमाशा देखते रहे किसी को इस नादान बालक पर दया नहीं आए क्या एक नन्य से बालक को हराना इतना जरूरी था कि सभी देवता यहां इकठे हुए है बोलिए आप सब चुप क्यों है शांत होगे आपका क्रोध इस नन्य से भालक के प्राण लेकर नहीं हुआ तो मेरे भी प्राण ले लीजिए मुझे अपना पुत्र वापस चाहिए जीवित आपको इसे प्राण दान देना होगा अन्य था मैं भी यहीं प्राण त्याग दूंगे यह आप kya कह रहें यह देवी मैं नयय मांग रहे हूं मेरा पुत्र निर्दोष था वो मेरे आगया का पालन कर रहा था कि क्रामा करें देवी यह असंभव है तो मेरा जीवित रहना भी असंभव है यदि इसी समय मेरे पुत्र को पुनर जीवित नहीं किया गया तो मैं भी प्राण त्याग दूंगी आपने क्रोध वश अपने ही पुत्र का वत कर दिया भोले नात अब आपको देवी पार्वती का आग्रह स्विकार कर बालक गणेश को जीवन दान देना ही होगा अन्यथा उनकी क्रोध की अगनी सारी सृष्टी को तहस नहस कर देगी वास्तों में देवी पार्वती का आग्रह अनुचित नहीं है क्रोध में आपने जो अनुचित कार्य किया है उसका यही प्राईश्चित हो सकता है भोले नात अंकर त्याग कर देवी पार्वती की प्रात्ना स्विकार किजी भोले नात यह संभव नहीं है मेरे शस्त्र के प्रहार से जो सर धड़ से अलग हो गया वो फिर से जोड़ा नहीं जा सकता तब तो यह कहीं उपाय है किसी और बालक का मस्तक जो आपके शस्तर से ना काटा गया हो बालक गणेश के धड़ से जोड़ा जा सकता है सोचने में समय नश्ट मत कीजिए तुरंत अपने गड़ों को आदेश दीजिए जाओ किसी ऐसे बालक का सर लेकर आओ जिसका चेहरा उतर दिशा में हो और जिसकी मा अपने पुत्र की तरफ पीट करके सो रही हो जो आग्या प्रभू देर मत करो अगर समय निकल गया तो ये कभी जीवित नहीं हो पाएगा जो आग्या चलो जो आग्या चलो कि प्रण़ प्रण चे नजया हो जिसे ही जिए। कि व्रेटिनों । मूर्खो यह क्या ले आए प्रभू आपने जो आदेश दिया था उसके अनुसार यही एक बालक मिला हम उसका मस्तक ले आए हैं सोचने का समय नहीं है भोलेनात इसी मस्तक को जोड़ कर बालक गणेश को जीवित करो अम अम नमा शीवाई अम नमा शीवाई अमा शीवाई अमा शीवाई वाँ लोदेवी ये जीवित हो गया आपने इसे जीवित तो कर दिया प्रभू परन्तु इस रूप में इसे देखकर सब इसका मसा खुडाएंगे चिंतित मत हो प्रिये ऐसा कुछ नहीं होगा मैं इसे वर्दान देता हूँ कि युगों युगों तक लोग इसकी पूजा करेंगे ये अद्भुद बालक प्रित्वी वासियों का कल्यान करेगा मैं इसे वर्दान देती हूँ कि जब भी कोई शुप कार्य होगा तो सबसे पहले गणेश का पूजन किया जाएगा ये बालक विद्ध्या और बुद्धी का दाता होगा हर मंदिन और घर में इसकी स्थापना की जाएगी लोग इसे हमेशा लड़ुओं का भोग लगाएगी फुझ हमेशड़ की जाएगी प्लिवाज प्लिवार से लोग आज़ प्लिवादाने लोग युझाने लोगादा जर जो अज़ा है। है अई अईूँ अटारी औारी? है अईूँ औरो अटारी? है दूँग पारी? है फैका है बहुत है है भाराऊ से रह लोगस कि एका यूग औरे? Mmh, बहोत्स वादस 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 ते! Mmh! Mmh! भाईया, चलिए, चरने पर हमें स्नान करने चला है, तुम ही जाओ कार्तिक, आज भूजन की मात्रा थोड़ी अधिक हो गई है, मुझे नींद आ रही है, बहुत अधिक खाकर आप बड़े आलची हो गया भाईया, हाँ, व्यर्थ की बात है, मैं तुमसे अधिक चुस्त और पुर्तिला हूं, रहने दीजे भाईया, आप तो मेरे साथ तोड़ भी ने पाएंगे, तुम मेरी शक्ती को नहीं जाम पेकार्तिक, नारायन, नारायन, आप दोनों में से कौन अधिक सक्षम है, इस बात का निन्ने तो, एक स्पर्दा से ही हो सकता है, कैसी स्पर्दा मुन आप दोनों ही, पूरे विश्व के तीन चक्कर लगा कर आएं, जो पहले वापस आकर, अपने माता पिता को प्रणाम करेगा, वही विजयी घोशित किया जाएगा, नारायन, नारायन, पूरे विश्व के तीन चक्कर, मैं मोर्चे थो रहा हूं, प्रभू, मुझे स्विकार है, मुझे भी स्विकार है, हेख मांग जाएगा, मैं जा पूँ, ये, ये, ये ! चलो.. चलो.. त्यांव आएएगी लीजिये, विश्वी के तीन चकर पूरे हो गए मुनीवर कैसी? आप तो यहां से गए ही नहीं? आप तो सब जानते हैं मुनीवर मेरे माता पिता में पूरा विश्व समाया हुआ है उनका चकर लगा लिया, तो हो गया पूरा विश्व का चकर गना गना दी गना शेवितं भाईया आप गर्णाई नहीं सच मुझ आ ल्ची होगए आप इन्होंने आप से पहले ही विश्व के तीन चक्कर पूरे कर लिये हैं और ये विजेई घोशित भी हो चुके हैं नारायन नारायन नहीं, भाईया ने जरूर कोई चालाकी की है चालाकी नहीं, बुद्धि मानी नारायन नारायन अच्छा भाईया, अगर आप सचमुष दुनिया के तीन चकर लगा के आए हैं तो बताएए अपने क्या-क्या देखा साथ महादूईप, चारो महासागर, हिमालिया परबत के सबसे उची चोटी और विश्व के सबसे लंबी नील नदी देखी, और बताऊं बस-बस आप विजये हुए, लेकिन ये कैसे हो सकता है, एक छोटी सी उपती से, परंतू, आज मुझे विश्वास हो गया है कि मेरा छोटा भाईबी कुछ कम नहीं, वास्तव में आज के इस परदा के सच्छे विजयता तो तुम ही हो कि विलंगे हुए, ऱ विलतो झाल percentage post पर फटस्वाफ देखीโ hacking हुए जुए Harald